At the rate NCERTvideobook में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं पाठ दो, घर। आइए शुरू करते हैं आनंदमयी कविता घर। पापा क्यों अच्छा लगता है अपना प्यारा प्यारा घर। घूम घाम लें, खेल खाल लें, नहीं भूलता लेकिन घर। नहीं आपको लगता पापा है माँ की गोदी सा घर, प्यारी प्यारी ममता वाला सुंदर सुंदर न्यारा घर। थक कर जब वापस आते हैं कैसे बिछ बिछ जाता घर, खिला पिला आराम दिलाकर नई ताजगी देता घर। लेखक दिविक रमेश। आइए पाठ को दोहराते हैं। पाठ है घर। यहाँ पर एक बच्चे का चित्र दिया है, वही अपने पापा से ये चीजें बोल रहा होगा। बोल रहा है, पापा क्यों अच्छा लगता है अपना प्यारा प्यारा घर, घूम घाम ले खेल खाल ले नहीं भूलता लेकिन घर। नहीं आपको लगता पापा है माँ की गोदी सा घर, प्यारी प्यारी ममता वाला सुंदर सुंदर न्यारा घर। थक कर जब वापस आते हैं कैसे बिछ बिछ जाता घर, खिला पिला आराम दिलाकर नई ताजगी देता घर। लेखक दिविक रमेश। बातचीत के लिए एक, आपको अपने घर में सबसे अधिक क्या अच्छा लगता है और क्यों? दूसरा, आपको कब कब घर की याद आती है? तीसरा, घर को माँ की गोदी सा क्यों कहा गया है? चौथा, कोई ऐसी घटना सुनाइए जब पूरे परिवार ने साथ मिलकर घर में का कोई काम किया हो। तो आपको इन प्रश्नों के जवाब लिखने हैं। पहले प्रश्न में आपको अपने घर के बारे में सबसे अच्छी बात क्या लगती है उसे आप लिख सकते हैं। आप कुछ भी घर के बारे में अच्छी चीज़ लिख सकते हैं। घर में बड़े-बड़े कमरे हैं, घर में सभी चीज़ों की व्यवस्था है, सोने उठने बैठने की, घर में सभी लोग रहते हैं, मिलजुल खेलने को मिलता है। ये सब चीज़ें आप लिख सकते हैं। आप सोचें और लिखें। दूसरे प्रश्न में आपको घर की याद कब आती है आपको लिखना है। आप कभी बाहर जाते हैं या स्कूल में रहते हैं तो आपको घर की याद आती होगी, आप उसे लिख सकते हैं। घर को माँ की गोदी सा क्यों कहा गया है? घर को माँ की गोदी सा इस वजह से कहा गया है क्योंकि घर में माँ की गोद सा आराम मिलता है, हमें कोई परेशानी नहीं होती। आप सोचें और लिखें। कोई ऐसी घटना सुनाना है जो सबने मिलकर साथ में, जिसमें घर, घर में सब लोग ने मिलकर साथ में काम किया।
तो ऐसी घटनाएँ बहुत सी होती हैं, जैसे घर में कभी कोई फंक्शन हो गया, शादी या कोई त्यौहार आ गया, जैसे दिवाली या होली, तो साफ सफाई करने के लिए सभी लोग मिलजुल कर करते हैं। या सज्जा धज्जा में घर में किसी का बर्थडे आया, सभी लोग मिलजुल कर मनाते हैं। घर में कभी शादी हुआ या कभी कोई और त्यौहार या कोई और फंक्शन, तो उसमें भी सभी लोग मिलकर चीज़ों को मनाते हैं। खोजे जाने एक घर कविता अपने परिवार के किसी सदस्य को सुनाइए। घर या परिवार पर उनसे कोई अन्य कविता या कहानी सुनने के लिए कहिए। तो आपको घर कविता अपने परिवार के किसी सदस्य को सुनाना है और उनसे भी घर या परिवार पर कोई अन्य कविता या कहानी सुनने सुनाने के लिए कहना है। अपने परिवार के लोगों से बात करके पता कीजिए और लिखिए। परिवार के लोग, आपकी माँ की बहन, तो आपकी माँ की बहन हुई आपकी मौसी। आपकी माँ का भाई, आपकी माँ का भाई हुए आपके मामा जी। मौसी जी हुई और यह हुए मामा जी। आपके पिताजी की बहन, तो आपके पिताजी की बहन होंगी आपकी बुआ जी। तो आपको घर में किसी से यह पूछ लेना है आप किस नाम से बुलाते हैं, तो आप अपने घर में पूछ लेंगे, मौसी जी, मामा जी, बुआ जी। आपके पिताजी के भाई तो आपके चाचा जी। शिक्षण संकेत, हो सकता है कि सभी बच्चे यह कार्य करके न ला पाएँ। जो भी बच्चे ला पाएँ उन्हें उनका कार्य कक्षा में साझा करने के लिए कहिए ताकि सभी बच्चे उसका आनंद ले सकें। बच्चों द्वारा अपनी अपनी मातृभाषा में लिखे गए शब्दों को स्वीकार कीजिए और कक्षा में बहुभाषिकता की भावना को प्रोत्साहित कीजिए। इसी प्रकार के और वीडियोज़ के लिए आप NCERT video book को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।